कोर्ट ने 38 दोषियों को फांसी की सजा सुनाई है।
अहमदाबाद में जिन धमाकों ने 56 लोगों की जान ले ली, 13 साल बाद उसके दोषियों की सजा का ऐलान हुआ। 49 गुनहगारों को सजा सुनाई गई, 38 के लिए सजाए मौत मुकर्रर की गई है, वहीं 11 ताउम्र कैद में रहेंगे।
देश का शायद ऐसा पहला ये मामला होगा जिसमें 38 लोगों को एक साथ फांसी की सजा सुनाई गई है और इसमें भी जो लोग 49 लोगों को कन्विक्ट किया गया था, उसमें जो 11 लोग हैं वो 11 लोगों को जीवन के आखिरी सांस तक आजीवन कैद की सजा सुनाई गई है, यानी उनको जेल में रहना है।
फैसला ऐतिहासिक है क्योंकि देश के इतिहास में पहली बार एक साथ 38 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई है। इससे पहले केवल राजीव गांधी हत्याकांड ही था जिसमें एक साथ 26 लोगों को सजा सुनाई गई थी।
ये मुझे ऐसा लगता है कि ये जो ऐतिहासिक जजमेंट है, क्योंकि 38 एक्यूज को हैंगिंग जो किया है वो I think पहले कोई केस में नहीं किया है, ऐसा मुझे मालूम है।
26 जुलाई 2008 यही वो दिन था जब 70 मिनट के दौरान 21 बम धमाकों ने अहमदाबाद की रूह को हिलाकर रख दिया। शहर भर में हुए इन धमाकों में 56 लोगों की जान चली गई, जबकि 200 लोग घायल हुए थे। धमाकों की जांच पड़ताल कई साल चली और करीब 80 आरोपियों पर मुकदमा चला। पुलिस ने अहमदाबाद में 20 FIR दर्ज की थी, जबकि सूरत में 15 अन्य FIR दर्ज की गई थी, जहां विभिन्न स्थानों से जिंदा बम भी बरामद किए गए थे।
देश के अलग अलग राज्यों में से आरोपियों को पकड़ा गया, कुछ आरोपी पकड़े गए थे, उनको ट्रांसफर वारंट से लाया गया। इन्वेस्टिगेशन टीम ने शुरू से कोई भी चीज इसमें बाकी ना रह जाए, छोटी सी छोटी कड़ी केस में जो इम्पोर्टेंट होती है वो प्राप्त करने के लिए बहुत मेहनत की और इस मेहनत के अंत ये सफलता अहमदाबाद सिटी पुलिस को मिली है।
इस आतंकी वारदात को अंजाम देने के लिए देश के अलग अलग हिस्सों से आतंकी शामिल हुए। दिल्ली से हिजबुल मुजाहिदीन के बम प्लांट के लिए 12 आतंकियों को भेजा गया था।
38 आतंकियों को फांसी की सजा सुनाई है। इनमें 4 आतंकी ऐसे हैं जिन्हें दिल्ली के बाटला हाउस एनकाउंटर के बाद दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल ने गिरफ्तार किया था। जांच में यह भी खुलासा हुआ था कि दिल्ली से कुल 12 इंडियन मुजाहिदीन के आतंकी ट्रेन पकड़कर अहमदाबाद गए थे और वहां पर बम को प्लांट किया था।
दोषियों के पास मौका है आगे सजा के खिलाफ अपील करने का। बहरहाल कोर्ट ने ऐतिहासिक फैसला सुनाया है। अहमदाबाद से गोपी घांगर, दिल्ली से अरविंद ओझा के साथ आज तक ब्यूरो।